हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Supreme Court की एक judgement के ऊपर जो कि लैंडमार्क judgement है Supreme Court की, section 138 of Negotiable Instrument subject है इस judgement का। Supreme Court की इस judgement के बारे में हम आज बात करेंगे। केस का टाइटल है Sumeti Vij versus Paramount Tech Fab Industries. Case number है CRL No. 292 of 2021 और SLP criminal number है 8498 of 2019। Date of decision इस judgement का है 9 March 2021। डिवीजन बेंच की judgement है। सब्जेक्ट जैसे कि मैंने बोला section 138 Negotiable Instrument Act का ये सब्जेक्ट है। इसमें अपीलेंट सुमेती है, उन्होंने 30 अप्रैल 2019 की judgement हिमाचल हाई कोर्ट की, जिसमें अपीलेंट सुमेती को ऑफेंस अंडर सेक्शन 38 में गिल्टी पाया था, उसमें उसको कन्विक्ट किया था, उस judgement को Supreme Court में अपीलेंट द्वारा चैलेंज किया गया था। ट्रायल कोर्ट ने एक्विट किया था अपीलेंट को, अक्यूज्ड को। ट्रायल कोर्ट ने यह हेल्ड किया कि कंप्लेनेंट ने अपना केस प्रूव नहीं किया। उसके बाद कंप्लेनेंट हाई कोर्ट चला गया। हाई कोर्ट ने वो रिवर्स कर दी फाइंडिंग और ये हेल्ड किया कि अपीलेंट सुमेती है वो section 138 Negotiable Instrument Act के तहत गिल्टी है। उस judgement को, हिमाचल हाई कोर्ट की judgement को Supreme Court में चैलेंज किया गया। क्वेश्चन जो इस judgement में हेल्ड हुआ है वो है कि whether in absence of a prima facie burden being discharged by complainant, अगर प्राइमा फेसिया बर्डन कंप्लेनेंट ने डिस्चार्ज नहीं किया, क्या सिर्फ चेक इशुएंस करने से इस बात को जस्टिफाई किया जा सकता है? क्या चेक इशुएंस करना इस बात को सफिशिएंटली जस्टिफाई करते हैं कि वो चेक किसी डेट या liability के लिए इशू किए गए थे, जो कि presumption section 139 of Negotiable Instrument की एक्ट की presumption है जिसके बारे में बात है। तो क्वेश्चन जो समरली ये क्वेश्चन कह सकते हैं कि क्लेमेंट ने, कंप्लेनेंट ने अपना बर्डन है वो डिस्चार्ज नहीं किया प्राइमा फेसिया, सिर्फ चेक इशुएंस करने से क्या इस बात की जस्टिफिकेशन होती है कि वह चेक किसी डेट या किसी अदर liability को डिस्चार्ज करने के लिए दी गई। केस के क्या हेल्ड हुआ उससे पहले हम केस के फैक्ट देख लेते हैं।
ब्रीफली इस केस के फैक्ट हैं कि सेल ट्रांजैक्शन चेक हुए एक सेल ट्रांजैक्शन में इशू अपीलेंट के द्वारा, सुमेती अपीलेंट के द्वारा सेल ट्रांजैक्शन में चेक इशू हुए, चेक डिसऑनर हुए क्योंकि इनसफिशिएंट फंड था। उसके बाद जो दो जो लीगल नोटिस थे कंप्लेनेंट के द्वारा भेजे गए अपीलेंट को, उन लीगल नोटिस का ना तो कोई रिस्पॉन्ड किया गया, रिप्लाई किया गया और ना ही कोई पेमेंट करी गई। उसके बाद टू सेपरेट, दो सेपरेट कंप्लेंट अपीलेंट के उसके खिलाफ फाइल करी गई। ट्रायल जज ने ये फाइंडिंग दी कि कंप्लेनेंट ने अपना जो कंप्लेनेंट फेल हुआ है इस बात को स्टेब्लिश करने के लिए कि जो मटेरियल या गुड्स हैं वो कभी अपीलेंट को डिलीवर्ड की गई थी और उस डिलीवरी की वजह में वो चेक इशू किए गए थे। इन एब्सेंस ऑफ बर्डन, अगर ये कंप्लेनेंट ये बर्डन डिस्चार्ज नहीं करता, in absence of a burden being discharge by complainant, जो ओनस है डिसप्रूव करने का या रिबट करने का, presumption Sec.139 की presumption को रिबट करने का जो बर्डन है वो अपीलेंट के ऊपर शिफ्ट नहीं किया जा सकता, अपीलेंट अक्यूज्ड के ऊपर शिफ्ट नहीं किया जा सकता। तो it means initially burden है वो प्रूफ करने का कंप्लेनेंट के ऊपर है। अगर कंप्लेनेंट अपनी कंप्लेंट में अपना बर्डन है वो डिस्चार्ज कर सक कर देता है तो उसके बाद ये बर्डन है वो अपीलेंट अक्यूज्ड के ऊपर शिफ्ट होता है। तो इस पर्टिकुलर केस में ट्रायल जज ने ये हेल्ड किया कि कंप्लेनेंट प्राइमा फेसी, प्राइमा फेसिया अपना बर्डन डिस्चार्ज नहीं किया तो रिबट करने का या डिसप्रूव करने का presumption को वो बर्डन है वो अपीलेंट के ऊपर डिस्चार्ज उसके ऊपर शिफ्ट नहीं किया जा सकता। हाई कोर्ट ने सारा रीअप्रेज किया, सारे एविडेंस को, रिकॉर्ड को, और ये फर्म किया कि प्राइमरी बर्डन है वो डिस्चार्ज कंप्लेनेंट द्वारा किया गया और जो अक्विटल की फाइंडिंग थी रिकॉर्ड की गई थी ट्रायल जज के द्वारा उसको सेट असाइड किया। इस फाइंडिंग के खिलाफ हाई कोर्ट के खिलाफ ये अपील थी। ट्रायल कोर्ट की एक फाइंडिंग देख लेते हैं जो कि हमने पहले डिस्कस करी है कि ट्रायल कोर्ट ने ये कहा कि जो कंप्लेनेंट है उसने ये एस्टेब्लिश नहीं किया कि जो मटेरियल है या गुड्स हैं वो कभी अपीलेंट को थी, वो अपीलेंट को डिलीवर करी गई थी और उस डिलीवरी के एवज में जो चेक थे वो इशू किए गए थे। तो अपीलेंट ने अपना इनिशियली बर्डन है वो प्रूफ डिस्चार्ज नहीं किया था, तो in absence of discharge of burden, अगर उसने अपना बर्डन डिस्चार्ज नहीं किया कंप्लेनेंट ने, तो जो presumption को रिबट करने का या डिसअप्रूव करने का जो ओनस है वो अपीलेंट के ऊपर अंडर Sec.139 की जो presumption है उसका अपीलेंट के ऊपर, उसको अपीलेंट के ऊपर शिफ्ट नहीं किया जा सकता।
हाई कोर्ट ने क्या फाइंडिंग दी? हाई कोर्ट ने एंटायर जो एविडेंस था, रिकॉर्ड था, उसको रीअप्रेज किया और ये अफर्म किया कि प्राइमरी बर्डन है वो कंप्लेनेंट ने डिस्चार्ज किया है। चेक हैं वो इशू किए गए हैं अपीलेंट के द्वारा in lieu of material supply, जो उसको मटेरियल सप्लाई हुआ गया, किया गया था कंप्लेनेंट के द्वारा, उसकी एवज में वो चेक थे वो इशू किए गए थे। डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है वो ड्यूली एग्जिबिट था, सब्सटेंशियल है वो क्लेम के लिए जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस किया गया था एग्जिबिट कंप्लेनेंट के द्वारा। और साथ के साथ अपीलेंट ने अपना, it was for the appellant accused, ये अपीलेंट अक्यूज्ड के ऊपर था कि वो अपना बर्डन है जो कि presumption है सेक्शन 139 उस presumption को डिस्चार्ज करता। बट इस केस में अपीलेंट ने सिर्फ अपनी जो स्टेटमेंट है अंडर सेक्शन 313, 313 की जो सीआरपीसी की स्टेटमेंट है वही रिकॉर्ड करवाई है, कोई भी अलग से एविडेंस या रिकॉर्ड नहीं किया गया अपीलेंट अक्यूज्ड के द्वारा उस presumption को, सेक्शन 139 की presumption को रिबट करने का या डिस्प्रूव करने का। तो इन सबको मटेरियल को कंसीडरेशन में करते हुए ट्रिब्यूनल जो ट्रायल जज की फाइंडिंग थी उसको हाई कोर्ट ने रिवर्स किया और हेल्ड किया कि जो अपीलेंट है उसने ऑफेंस सेक्शन 138 में कमिट किया। Supreme Court के सामने अपीलेंट का आर्गुमेंट क्या है? जो काउंसल थे अपीलेंट के, उन्होंने Supreme Court के सामने ये आर्गुमेंट किया कि कंप्लेनेंट ने, कंप्लेनेंट इस बात को प्रूव नहीं कर सका कि उसने मटेरियल या गुड्स हैं कभी अपीलेंट को भेजे थे या वो अपीलेंट ने कभी रिसीव करे थे, तो जो बर्डन है कंप्लेंट का वो कंप्लेनेंट ने प्रूव नहीं किया कि उस जो जो गुड्स है या मटेरियल उसके एवज में ये चेक इशू किए गए थे। अब इन सब के बीच में Supreme Court ने बड़ी क्लियर फाइंडिंग दी है कि इस केस में अपीलेंट ने अपनी जो सिर्फ स्टेटमेंट है अंडर सेक्शन वन थ्री वन थ्री, तीन सौ तेरह की जो स्टेटमेंट है वही रिकॉर्ड कराई है, कोई एविडेंस नहीं दिया जो presumption है उसको रिवर्ट करने के लिए कि जो चेक थे, जो presumption है कि वो चेक थे वो कंसीडरेशन के लिए इशू किए गए हैं, उस presumption को रिवर्ट करने का कोई एविडेंस नहीं दिया। Once the fact came on record, remained unrebutted and supported with evidence on record, with no substantive evidence of defense, the appellant to explain incriminating circumstances appearing in the appeal against her. जो फैक्ट अनरिमेन रहते हैं, अनरिबट रहते हैं, किसी एविडेंस के साथ सपोर्ट नहीं करते हैं, कोई सब्सटेंसिव एविडेंस नहीं दिया गया डिफेंस में अपीलेंट के द्वारा कि जो सर्कमस्टांसेस है इनक्रिमिनेटिंग है, जो दोष उसके ऊपर लगाए गए हैं उन दोष को एक्सप्लेन नहीं किया गया विद एविडेंस के साथ, तो हाई कोर्ट ने कोई गलती या कोई एरर नहीं किया अगर उन्होंने रिवर्स कर दी, जो लर्न ट्रायल कोर्ट है उसकी फाइंड को रिवर्स कर दी, तो हाई कोर्ट ने कुछ भी इसमें एरर नहीं किया और इस जो ऑर्डर है इसमें कोई भी इंटरफेरेंस नहीं हो सकती। Supreme Court ने फर्दर हेल्ड किया कि जब कंप्लेनेंट ने सारे डॉक्यूमेंट अपने क्लेम की सपोर्ट में एग्जिबिट किए हैं, तीन विटनेस के एविडेंसेस रिकॉर्ड हुए हैं इसके सपोर्ट में, तो उसे अपीलेंट ने, अपीलेंट की जो Sumeti Vij है उन्होंने सिर्फ सेक्शन 313 के तहत ही अपने जो स्टेटमेंट है वो रिकॉर्ड कराई है। कोई भी ऐसा एविडेंस उन्होंने कोर्ट रिकॉर्ड पे नहीं लगाया जो डिसप्रूव या रिबट करता है जो presumption section 139 of Negotiable Instrument Act है, उस presumption को रिबट करने के लिए कोई भी एविडेंस नहीं करता। तो सिर्फ स्टेटमेंट रिकॉर्ड किए जाना, 313 की स्टेटमेंट रिकॉर्ड किए जाना सब्सटेंटिव एविडेंस ऑफ डिफेंस नहीं है, but only an opportunity to explain incriminating circumstances. ये बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जो सेक्शन 313 की जो स्टेटमेंट होती है वो सब्सटेंटिव एविडेंस नहीं है डिफेंस में, वो सिर्फ एक अपॉर्चुनिटी है कि जो दोष या जो हालात पीरे जो अक्यूज्ड के खिलाफ हैं उसको एक्सप्लेन करने की अपॉर्चुनिटी है वो अक्यूज्ड के पास होती है। सो इस तरह से कोई एविडेंस है वो presumption को रिबट नहीं करता कि जो presumption दी गई है कि वो चेक थे वो कंसिडरेशन के लिए इशू किए गए हैं। तो अपील को Supreme Court ने डिसमिस कर दिया। तो बेसिकली इस judgement में Supreme Court ने बड़ा क्लियरली हेल्ड किया कि प्राइमा फेसिया कंप्लेनेंट ने अपना केस प्रूव कर दिया, तो ये उसके बाद अक्यूज्ड के ऊपर है कि जो presumption section तीन सौ, one three nine of Negotiable Instrument Act की presumption है उसको रिबट करने का जो बर्डन है वो अक्यूज्ड के ऊपर है। तो ये Supreme Court की judgement थी। होप आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video. Thank you.